हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Khan Global Studies में। जैसा कि आप लोगों को पता है कि बिहार में बम्पर वैकेंसी आई थी, बिहार टीचर्स की, बिहार पुलिस की और BPSC की। 69 BPSC की वैकेंसी आ चुकी थी। अब हुआ क्या है बच्चों यहाँ पे कि आपका टीचर्स का तो एग्जाम हो चुका है, लेकिन अब क्या है कि हम लोग जो स्टार्ट करने वाले हैं वो आप आ, हम लोग का मेन फोकस होगा बिहार पुलिस। बिहार पुलिस के में एग्जामिनेशन की डेट भी आ चुकी है, इसकी एग्जामिनेशन डेट इसी मंथ होगी, है ना। इस मंथ में कब, 24 सितंबर को इसका एग्जाम है। फिर नेक्स्ट मंथ में 1 अक्टूबर को, 7 अक्टूबर को और 15 अक्टूबर को। इसको लेकर आ, हम लोग आपके लिए एक मॉक टेस्ट का सीरीज लेके आए हैं Khan Global Studies पे। मॉक टेस्ट सीरीज क्या है कि यहाँ पे वैसे क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगा जो क्वेश्चंस क्या है एग्जाम में आने के चांसेस सबसे अधिक होगी। तो ताबड़तोड़ पहले सेशन को शेयर कर दीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस सेशन में जुड़ सकें और क्वेश्चंस को फटाफट आंसर देना है आप लोग को। देखिए सभी को बता दीजिए यह क्लास डेली आपके लिए 11 बजे सुबह से स्टार्ट होगी, मतलब ताबड़तोड़ मॉक सीरीज चलेगी और ये तब तक चलेगी जब तक आपकी फाइनल एग्जामिनेशन की डेट खत्म ना हो जाए, ना। तो सभी लोग जुड़िए और हम स्टार्ट करेंगे पहले क्वेश्चन के साथ। ज्यादा से ज्यादा सेशन को शेयर कर दीजिए और सेशन को क्या करिए, लाइक भी कीजिए ताकि हम लोग ज्यादा से ज्यादा बच्चे तक सिलेक्शन पहुंचा सके। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है और क्वेश्चंस का आंसर कमेंट बॉक्स में देते रहिए, है ना। कमेंट बॉक्स में क्वेश्चंस को देते रहिए। क्लियर, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आया है, इसका आंसर बताइए जल्दी से। पहला क्वेश्चन है the periscope make use of, एक पारदर्शी पेरिस्कोप में उपयोग होता है। पहला ऑप्शन है थ्री स्फेरिकल मिरर, तीन गोलीय दर्पण, two spherical mirror, two spherical mirror, ठीक, two spherical mirror, two plane mirror और थ्री प्लेन मिरर। जल्दी से आंसर बताइए कमेंट बॉक्स में, इसका आंसर क्या होगा। बोल रहा है पेरिस्कोप। देखिए मैं थोड़ा समझाता हूं पेरिस्कोप और फिर सम, फिर देखिए क्या होता है। पेरिस्कोप क्या है, एक इंस्ट्रूमेंट है। देखिए पेरिस्कोप क्या है, थोड़ा पेन का कलर चेंज कर लेता हूं। देखिए पेरिस्कोप क्या होता है, मान लीजिए समुद्र में अंदर में पनडुब्बी चल रही है। पनडुब्बी मतलब क्या होता है, सबमरीन, है ना। अब सबमरीन के अंदर लोग बैठे हुए हैं, अब इसे देखना है कि दुश्मन की जहाज आ रही है कि नहीं आ रही है। तो दुश्मन का जहाज मान लीजिए ऊपर है तो क्या करेंगे, ये सबमरीन के गेट को खोल देंगे। अगर सबमरीन के गेट को खोलेंगे तो क्या होगा, पानी घुस जाएगा और लोग क्या होगा, मर जाएंगे, है ना। तो सर को रिक्वेस्ट करें सर कमेंट भी दिखाइए ताकि बच्चे आंसर दे रहे कि नहीं।
ठीक है, ठीक बच्चों, तो यहाँ पे क्या हुआ कि यहाँ पे जहाज है और इस बोट में जो है, मान लीजिए बोट है, अब बोट के अगर खोलेगा तो पानी चला जाएगा। तो इसमें क्या होगा कि यहाँ पे क्या होता है कि एक स्पंड, एक पेरिस्कोप होता है। पेरिस्कोप क्या है कि यहाँ पे एक इंस्ट्रूमेंट होगा इस तरह का, इस तरह का इंस्ट्रूमेंट होता है, इसमें दो प्लेन मिरर लगाते हैं, एक मिरर यहाँ पे लगा देंगे और एक मिरर कहाँ लगा देंगे, यहाँ पे। अगर कोई दुश्मन की जहाज यहाँ पे है तो इसका फोकस यहाँ पे बनेगा एक इमेज, इसका इमेज यहाँ पे आएगा और ये इमेज क्या होगा, हम लोग आंख पे लगा देंगे और ये इमेज हमें क्या होगी, दिख जाएगी। तो इस तरह के बोलते हैं पेरिस्कोप। इसका छोटा सा ट्रिक याद रखिएगा, पेरिस्कोप मतलब क्या होता है, पैर, पैर पी से याद रखिएगा पेरिस्कोप, और पी से याद रखिएगा पैर, पैर मतलब लेग। कितने पैर होते हैं आपके पास, आपके पास पैर होते हैं कितने, दो। कितने लेग होते हैं आपके पास, आपके पास पैर कितने होते हैं, दो। तो पैर होते हैं दो। तो इसी तरह से पी से पेरिस्कोप और पी से क्या हो गया, पैर। तो पेरिस्कोप में क्या होगा, पी से पैर, पैर कितने होते हैं, दो। तो इसमें दो क्या यूज करेंगे हम लोग, प्लेन मिरर। क्या यूज करते हैं हम लोग, टू प्लेन मिरर। पेरिस्कोप में याद कर रखिएगा, दो प्लेन मिरर का इस्तेमाल करते हैं इमेज देखने के लिए। क्लियर, आगे चलते हैं। एक मिनट मैं कमेंट भी देखता हूं आप लोग का, एक मिनट बच्चों, आप लोग की कमेंट नहीं आ रही है, एक मिनट वेट कीजिएगा आप लोग, उसको ठीक किया जा रहा है टेक्निकल टीम की तरफ से ताकि आप लोग आंसर भी दे सके। स्टे कनेक्टेड, जाना नहीं कहीं, देखते हैं हम लोग इसको सॉल्व कर रहे हैं। दो मिनट, टेक्निकल चीज़ें हैं ऐसे, तब तक आप लोग बातें की जब तक कमेंट आ रहा है, क्योंकि अगर क्वेश्चन हम करवा रहे हैं आपको और आपके कमेंट में आंसर ना दिखे तो फिर मजा नहीं आएगा, है ना। तो कमेंट दिखना बहुत जरूरी है। तो इसलिए बच्चों है क्या कि कमेंट आएगा अभी, तब तक हम लोग कुछ क्वेश्चंस का जिक्र करते हैं कि अगर आप एग्जाम दे रहे हैं तो उस समय क्या हो रहा है, अब कमेंट दिखना शुरू होगा आप लोग का, है ना। कमेंट के बिना तो हमें पता ही नहीं चलेगा कितने बच्चे कितना स्कोर कर रहे हैं। 46 बच्चे वॉच कर रहे हैं, ज़्यादा ज़्यादा लोग शेयर कीजिए इसे सेशन को, ताकि क्या होगा बच्चों, इसको ये क्लासेस में कमेंट नहीं दिख रही है।
बच्चों थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है टेक्निकल, यहाँ पे ये टेक्निकल प्रॉब्लम है कि आपके कमेंट नहीं दिख रहा है ना, कमेंट नहीं दिखेगा तो आप आंसर देंगे पता कैसे चलेगा। इसके लिए टीम जुड़ी हुई है, उसे जल्द से जल्द ठीक कर रही है ना। तब तक मुझे कुछ बातें और बताइए कि आ, अगर पेरिस्कोप जो है, पेरिस्कोप में प्लेन मिरर का यूज किए, अब प्लेन मिरर की कुछ खासियत मैं आपको बताता हूं, तब तक समझते रहिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। जब तक कमेंट नहीं आएगा तो मजा नहीं आएगा आप लोगों को, है ना। तो देखिए क्या है, कुछ मिरर का अगर बात कर ले और भी चीजें का, देखिए ध्यान से। अगर प्लेन मिरर की कुछ और चीजों का बात कीजिए, जैसे प्लेन मिरर की खासियत क्या है कि प्लेन मिरर, हाँ कमेंट आना शुरू हो गया बच्चों आप लोग का। अब मैं ठीक हूँ, सभी लोग कमेंट कर रहे हैं सर आप ठीक है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोग भी ठीक होंगे। चलिए आंसर बताइए फटाफट, आंसर कमेंट करना शुरू कीजिए। अब अब शायद आपका कमेंट में आंसर आना शुरू हो जाएगा, है ना। चेक कर लीजिए टेक्निकल टीम एक बार, कुछ कमेंट आ रहे हैं कि नहीं। अच्छा, प्लेन मिरर में एक और चीज होता है बच्चों, इसको बोलते हैं लेटरल इन्वर्सन। लेटरल इन्वर्सन क्या होता है ना कि बायां साइड दायां साइड दिखता है, दायां साइड बायां साइड। हाँ ठीक है, रुपेश कुमार ने आंसर बताया सी, महक ठीक है, कमेंट आना शुरू हो गया मुझे लगता है। बिना कमेंट का तो मॉक टेस्ट का कोई महत्व नहीं है ना। हो जाता है थोड़ा सा टेक्निकल चीजें, क्योंकि सब साइंस पे डिपेंडेंट है और साइंस का क्वेश्चन ही पहला आया था। जितने लोग बिहार पुलिस का फॉर्म भरे हैं एक बार अपना कमेंट में थम्सअप दिखाइए, मैं देखना चाहता हूँ कितने लोग। एडमिट कार्ड के बारे में कुछ बता दीजिए सर। हाँ एडमिट कार्ड भी आ जाएगा संजीव कुमार, टेंशन मत लीजिए। और 21 तारीख से एग्जाम शुरू है और बम्पर वैकेंसी बच्चों लगभग लगभग इक्कीस हजार के आसपास वैकेंसी है, और इस वैकेंसी में अगर नहीं फोड़ पाएंगे तो कब फोड़ेंगे, है ना। और क्योंकि चुनाव है 24 में, इलेक्शन है, और इलेक्शन के पहले सारे स्टूडेंट को रिझाने का काम करती है कौन, सरकार, है ना। तो आपके सामने करंट लाइव करिए इसको, तो जो आपके सामने क्या है कि ये अच्छा मौका है, गुड अपॉर्चुनिटी। हाँ अब आप लोगों को कमेंट भी दिखना शुरू हो गया।
ठीक है बच्चों, सभी को गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। अच्छा, कोई लोग प्रपोज भी डालना शुरू कर दिए सर को, ठीक है। ऐसे ऐसे बातों के लिए देखिए आई लव you to जो लिखे हैं सर, ये आई लव you लिखे हैं जो, ये मैम इंग्लिश वाली मैम इसीलिए आप लोगों को पिटती है धर के, है ना, क्योंकि टू का स्पेल आई लव you क्या होता है, वाई ओ यू होता है, यहाँ पे यू नहीं होता है, दिस इज द शॉर्टकट नहीं चलेगा, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बिहार पुलिस के लिए। आगे हम लोग कमेंट होना शुरू हो गया। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है बच्चों, the earthquake waves are recorded by an instrument called, क्या कहते हैं जिसे भूकंप को। देखिए भूकंप क्या होता है, आप लोग कमेंट देखते रहिए, आ, ये आंसर करते रहिए आप लोग कमेंट बॉक्स में, तब तक हम लोग क्या, मैं आपको समझाता हूं भूकंप क्या होता है। अब देखिए भूकंप तरंगों को किस एक उपकरण द्वारा रिकॉर्ड किया जाता है, है ना। चलिए स्टार्ट कीजिए question. Speedometer, odometer, Richter scale या सिस्मोग्राफी। क्या होता है देखिए बच्चों, सिस्मोग्राफ क्या होता है, देखिए होता क्या है, जैसे मान लीजिए पृथ्वी है और पृथ्वी पे मान लीजिए कोई घर है इस तरह से, तो कभी-कभी क्या होता है घर हिल जाता है। क्यों हिलता है? अगर आप पुराने जमाने की बातें कीजिएगा, अगर आप जाइएगा कहाँ पे, जैसे बिहार वगैरह में या फिर झारखंड वगैरह, पुराने दादा दादी से अगर बात कीजिएगा, सही का आंसर आ रहा है, तो वो लोग कहते थे कि ये जो घर है ना वो सांप के सर पे रखा हुआ है। कहाँ रखा हुआ है? सांप के सर पे रखा हुआ है, और सांप जब अंगड़ाई लेता है तो पृथ्वी भूकंप आता है। क्या ये कॉन्सेप्ट सही है क्या? नहीं, बिल्कुल ये कॉन्सेप्ट गलत है। दूसरा क्या है हमारे पास कि आ, कहते हैं कुछ लोग वेस्टर्न अगर जाइएगा यूरोप के साइड में, तो वहां कहते हैं कि कंधा पे, मतलब कंधे पे अपना एक एटलस नाम का व्यक्ति क्या किया है, अपने कंधे पे क्या किया है, पृथ्वी को रखा हुआ है। क्या रखा हुआ है? पृथ्वी को रखा हुआ है। तो जब वो अंगड़ाई लेता है तो पृथ्वी हिलता है। तो ये भी कहना गलत है। अर्थक्वेक आता क्यों है? क्योंकि यहाँ पे होता है टेक्टोनिक प्लेट्स। हमारा पूरा पृथ्वी जो प्लेट से बना हुआ है, जैसे एक कांच का प्लेट ले लो और आपको उस पर खड़ा कर दूं तो उसमें क्या होगा कि जैसे प्लेट टूटेगा आप गिर जाएंगे, है ना, प्लेट टूटेगा तो क्या होगा, आप गिर जाएंगे। उसी तरह से होता है क्या यहाँ पे कि भूकंप आने का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। अब आंसर बोल रहा है अर्थक्वेक वेव क्यों, किससे रिकॉर्डेड किया जाता है। देखिए कुछ लोग बोल रहे हैं क्या कि देखिए आंसर बता रहे हैं रिक्टर स्केल, रिक्टर स्केल कुछ बता रहे हैं, कुछ बता रहे हैं रिक्टर स्केल पे ज्यादा कॉन्सेप्ट आ रहा है आप लोगों। अब देखिए क्या है कि भूकंप को रिकॉर्डेड कहां किया जाता है, रिकॉर्ड बोल रहे हैं, रिकॉर्ड। देखिए मैग्नीट्यूड नापा जाए, परिमाण कितना है, इंटेंसिटी बोला जाए तो हम बोलेंगे रिक्टर स्केल। लेकिन अगर आपको बोला जाए क्या, अगर आपको बोला जाए कि रिकॉर्ड कहां करते हैं तो उसका होगा सिस्मोग्राफ। सिस्मोग्राफ कैसा होता है, सुनिए ध्यान से क्वेश्चन फिर से। एक होता है मैग्नीट्यूड, अगर मैग्नीट्यूड बोलेगा तो हम लोग रिक्टर स्केल का बात कर लेंगे, इंटेंसिटी परिमाण और तीव्रता का बात करेंगे तब, है ना, मेरियली स्केल और रिक्टर स्केल। लेकिन यहाँ पे ये नहीं बोला है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी। सी पे बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट। डी कैसा होता है इंस्ट्रूमेंट, देखिए इस टाइप का एक रोलर टाइप का होता है और यहाँ पे एक नीडल टाइप का लगा रहता है। जैसे भूकंप आएगा तो ये हिलेगा, हिलने के बाद क्या होगा, ग्राफ बनाएगा, वही क्या करेगा, भूकंप को दिखाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आया हुआ है प्रीवियस ईयर में। क्लियर। अब आप, आपका आंसर चेंज होना शुरू हो गया। अगला नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, electric wire are generally coated with. Electric wire विद्युत के तारों को आमतौर पे किससे लेपित किया जाता है? विद्युत का तार क्या होता है, जो घर में वायर वगैरह है, जैसे मेरे पास ये वायर है, इसके ऊपर एक कोटिंग लगा हुआ है ना। देखिए बच्चों अभी क्या हो गया आजकल बच्चों लोग को देखिएगा, फटाफट आंसर बताइए, एक दूसरे को हाय हेलो नहीं करना है नालायकों, है ना। कमेंट वहां कमेंट कीजिए आंसर फटाफट। देखिए होता क्या है, जैसे आजकल के स्टूडेंट को देखिएगा जहां पे बेड होगा ना वहीं पे चार्जर लगा लेते हैं, मतलब जंक्शन बोर्ड लगा लेते हैं, यहीं पे चार्ज करना है कि मोबाइल चार्ज करना बहुत जरूरी है। सोचिए बच्चों, जिससे मोबाइल चार्ज कर रहे हैं अगर उसके ऊपर तार पे लेप नहीं लगा रहेगा प्लास्टिक का तो क्या होगा, जहां आपका बॉडी सटा रात में ही हो गया, आप ही चार्ज हो जाइएगा, है ना। तो क्यों लगाते हैं, ताकि क्या हो जाए, करंट से बच सके। और करंट से बचने के लिए जिस तार के ऊपर जो लेप लगाया जाता है वो है पॉलीविनाइल क्लोराइड। कौन हो जाएगा, पॉलीविनाइल क्लोराइड, ठीक है। रुपेश बी आंसर दे रहे हैं, मुकेश भी टेक्निकल चैनल डी, ठीक है। उसके बाद सूर्यमणि दुबे ए बता रहे हैं, ठीक है, कोई बात नहीं। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला question, if the power of an object is expressed in a term of dioptre then the object must be an. यदि किसी वस्तु की शक्ति को डायप्टर के संदर्भ में व्यक्त किया जाता है तो वस्तु एक डैश होना चाहिए। देखिए डायप्टर किसका यूनिट है, यही आपको बता पूछ रहा है क्वेश्चन। पहला इलेक्ट्रिकल फर्नेस, दूसरा ऑटोमोबाइल इंजन, तीसरा लेंस और चौथा क्या हो गया, जेट इंजन। जब आपका आंख से दिखना बंद हो जाता है, मैं साइड जाता हूं, ऑप्शन देखते रहिए, कमेंट करते रहिए। जब डॉक्टर के पास जाइएगा तो डॉक्टर आपको चश्मा रिकमेंड करता है। चश्मा लगाने के बाद क्या होता है, कुछ लोग देखिए जो लोग कमेंट कर रहे हैं आंसर ना, वो जरूर ये कीजिए कि क्वेश्चन नंबर के साथ ऑप्शन लिखिए। कभी कभी क्या होता है, पिछले वाला क्वेश्चन आपके मेरे पास आता है, मुझे लगता है कि आप लोग गलत बता रहे हैं। क्लियर, क्वेश्चन नंबर के साथ आंसर लिखिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आंसर सी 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 सबका आना शुरू हो गया। देखिए क्या होता है कि डॉक्टर के पास जब भी जाइएगा डॉक्टर आपका चश्मा लिखेगा। चश्मा लिखने का मतलब क्या होता है कि आपको आपका आंख में थोड़ा सा पावर क्या हो गया, कम हो गया। तो पावर, आंख के चश्मे का पावर देखने के लिए चश्मा लेने जब डॉक्टर के पास जाइएगा तो चश्मा का पावर जो है उसको नापते हैं किसमें, हम लोग डायप्टर में। किसमें नापेंगे, डायप्टर, ठीक है। डायप्टर मतलब पावर। एक बात और याद रख लीजिए बच्चों, ये क्वेश्चन एग्जाम में एक और आता है, क्या आता है कि अगर अगर दो तरह के लेंस होते हैं, एक होते हैं कॉन्केव लेंस और एक होता है कॉन्वेक्स लेंस। ये है कौन सा, कॉन्केव, कॉन्केव लेंस और ये हो गया कॉन्वेक्स लेंस। अगर बच्चों डॉक्टर आपको पेपर में लिख के दिया है कि आपको नेगेटिव टू का चश्मा लगेगा, मतलब माइनस टू पावर चश्मा लगा है, और अगर डॉक्टर लिख के दे आपको प्लस टू पावर लगा है, अगर कभी भी डॉक्टर चिट्ठा में लिख के दे आपको कि माइनस में पावर चश्मा लगाना है पावर, तो आप समझ लीजिएगा आपको कॉन्केव लेंस लगा है। क्या लगा है, कॉन्केव लेंस। और कभी भी डॉक्टर अगर प्लस लिख के देगा तो आप समझ जाइए कॉन्वेक्स लेंस वाला चश्मा लगा हुआ है। तो स्लीप को देखिए, कभी कभी दादाजी को मान लीजिए घर में लिख के दिए कि, कि आपको चश्मा पहनना है कौन सा, आपको पावर लगेगा प्लस टू, तो आप तुरंत बोल दादाजी अरे दादाजी आपको क्या लगा हुआ है, प्लस टू बोला है तो कॉन्वेक्स चश्मा लगा, दादाजी भी खुश हो जाएंगे। अवतल और उत्तल लेंस जिसको बोलते हैं। क्लियर, नेक्स्ट क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन फाइव है, which instrument record the wave reaching the surface during earthquake. Question बोल रहा है कि भूकंप के दौरान सतह पर पहुंचने वाली तरंगों का कौन सा उपकरण रिकॉर्ड करता है। जल्दी बता दीजिए आंसर इसका। अभी जस्ट बात की है भूकंप के बारे में, सिस्मोग्राफ, क्रोनोमीटर, बैरोग्राफ या मैनोमीटर। जल्दी बताइए, अभी जस्ट भूकंप के बारे में बात किए थे, अब तो इसका आसान क्वेश्चन तुरंत दे देंगे आप लोग। जल्दी से जल्दी बताइए बच्चों कमेंट में फटाफट। 71 लोग देख रहे हैं लेकिन आंसर नहीं आ रहा है, जल्दी आंसर बताइए। और ये क्लास बच्चों डेली 11 बजे सुबह चलेगी जब तक आपका लास्ट पेपर बिहार पुलिस का ना हो जाए, है ना। Last paper Bihar, very good, answer आना शुरू हो गया। सबसे पहले आंसर, बहुत बहुत बढ़िया है, सबका आंसर ए ए ए ए। देखिए यही कॉन्सेप्ट है बच्चों, अभी पिछला क्वेश्चन जो किए होंगे उसको तुरंत बन गया। ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए। नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट कीजिए। The unit of a calorific value of a fuel is expressed as, ईंधन के कैलोरिक मान की इकाई के रूप में व्यक्तित किया जाता है। देखिए कैलोरिफिक वैल्यू क्या होता है बताता हूं, तब तक आंसर बताते रहिए आप लोग। पहला होता है कि अगर मैं एक केजी ले लूं क्या लकड़ी, क्या ले लूं, एक केजी मैं वुड ले लूं, या एक केजी मैं ले लूं कोयला, क्या ले लूं, कोल ले लूं, और इसको मैं जला दूं, तो एक केजी पूरी तरह इतना एनर्जी इसको हीट दे दूं कि ये कोयला या लकड़ी पूरी तरह जल जाए, तो amount of energy release by burning one KG या one gram of fuel completely, जितना ऊर्जा ये निकालेगा पूरी तरह जलने पर, उसी को बोलते हैं हम लोग क्या, कैलोरिफिक वैल्यू। और कैलोरिफिक वैल्यू की यूनिट होती है किलो जूल पर केजी। क्या होगा, kilo joule per KG. Option number D सही होगा, किलो जूल पर केजी। मतलब एक केजी फ्यूल को पूरी तरह जलाने पे जितना ऊर्जा वो निकालेगा वही कहलाएगी उसी क्या, कैलोरिफिक वैल्यू। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात, to which of the following field of science do Kirchhoff's rule belong. विज्ञान के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में किरचॉफ्स के नियम संबंधित है? किरचॉफ्स का नियम, ऑप्शन पहला ऑप्शन है एटॉमिक स्ट्रक्चर, परमाणिक संरचना, इलेक्ट्रिक का सर्किट या ऑर्गेनिक Chemistry या ऑप्टिक्स, है ना। बताइए जल्दी से। क्वेश्चन नंबर सात, ओनली हिंदी बाइलिंगुअल है बच्चों, यहाँ पे बाइलिंगुअल है, हिंदी वाले बच्चों के लिए भी हम सोच रहे हैं और इंग्लिश वाले बच्चों के लिए भी सोच रहे हैं। आप लोग सोच रहे हैं केवल जो भी है सेल्फिश नहीं बनना है, एक दूसरे का साथ है ना, सबका साथ देके चलना है। ठीक, ऑप्शन बताइए सातवां का क्या है? सातवां का क्या है? इन विच किरचॉफ्स लॉ क्या होता है? देखिए ध्यान से, जैसे मान लीजिए एक सर्किट है, इस सर्किट पे करंट आ रहा है I one, दूसरा करंट आ रहा है आई टू और तीसरा करंट बाहर जा रहा है I three. तो कहता है किरचॉफ्स का लॉ कि जितना करंट आ रहा है उसे जोड़ दीजिए, मतलब I one plus क्या आई टू, और जितना करंट बाहर जा रहा है उसको क्या कीजिए, माइनस कर दिए, तो I three क्या हो जाएगा हमारा माइनस, और ये हमेशा बराबर होगा किसका, जीरो के। मतलब जितना करंट आएगा, जैसे आपका दोस्त आपसे दस रुपए ले गया तो आपको लौटाया कितना, दस रुपए लौटाएगा, दोस्त लौटाता नहीं है, एग्जाम्पल के लिए, है ना। दस रुपया अगर किसी दोस्त को दिए, दस रुपए वो आपको देगा, वही बात है, लेन देन बराबर होना चाहिए, इक्वल एकदम, है ना। तो वही बात यहाँ पे I one I to जो आ रहा है उसको प्लस कर दिए। तो किरचॉफ्स का लॉ कहाँ यूज करते हैं, इलेक्ट्रिक सर्किट में। कहाँ यूज करते हैं, इलेक्ट्रिक सर्किट। क्लियर।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ, cathode ray are a beam of, cathode किरणें डैश की किरण होती है, बताइए कैथोड रे। पहला है प्रोटॉन्स, पॉजिट्रॉन, इलेक्ट्रॉन या न्यूट्रॉन। जल्दी बताइए कैथोड रे, जल्दी से फटाफट बताइए। क्वेश्चन नंबर है कैथोड रे। कैथोड रे क्या होता है बच्चों, इस टाइप का एक इंस्ट्रूमेंट होता है ना, इस टाइप का कैथोड रे ट्यूब बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं हम लोग, कैथोड रे ट्यूब। अब कैथोड रे ट्यूब है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉन ट्रिगर होता है, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन को छोड़ा जाता है, इलेक्ट्रॉन ऐसे जाएगा और यहाँ स्क्रीन पर टकरा के ल्यूमिनेशन मतलब रोशनी पैदा करेगी। तो ये जो होता है ना कैथोड रे जो होता है वो होता है इलेक्ट्रॉन का, किसका होगा, इलेक्ट्रॉन। क्लियर? देखिए बच्चों क्वेश्चंस पता, जिस क्वेश्चन में आप फंस रहे हैं उस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ताकि जब एग्जाम के पहले जाएंगे आप तो रिवाइज करके जाइए। क्लियर? अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है, how many fundamental units are there. कितने फंडामेंटल यूनिट्स होते हैं, कितने मूल मात्रक होते हैं। देखिए यूनिट होता है दो तरह का, एक होता है बच्चों कौन सा, फंडामेंटल यूनिट, और एक होता है डिराइव यूनिट। डिराइव को बोलते हैं व्युत्पन्न मात्रक और फंडामेंटल यूनिट को बोलते हैं मूल मात्रक। तो मूल मात्रक क्या होते हैं, सात तरह के होते हैं, और डिराइव यूनिट अनलिमिटेड हो गए। मतलब डिराइव मतलब क्या होता है, दो लोग दो चीजों को मिला के तीसरा यूनिट बने। जैसे मैं बात करूं फोर्स का, तो फोर्स क्या होगा, मास इंटू एक्सेलरेशन। मैं बात करूं डिस्टेंस का, तो क्या होगा, स्पीड इंटू टाइम। मैं बात करूं वेलोसिटी का, मैं बात करूं कि जब भी दो चीजों को मिला के जो बनाते हैं उसको बोलते हैं क्या हम लोग, व्युत्पन्न। तो मूल मात्रक कितने होते हैं, सात होते हैं। जैसे हो गया हमारा मास, द्रव्यमान, लेंथ, लंबाई, उसके बाद हो गया अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, पदार्थ के परिमाण हो गया, तो उसके बाद लुमिनस इंटेंसिटी हो गया है ना, जिसको बोलते हैं कैंडेला, ज्योति तीव्रता बोलते हैं। फिर हो गया टेम्परेचर का कैल्विन हो गया है ना। तो सात होंगे। आगे जब थ्योरी करवाएंगे बच्चों सब पढ़ाएंगे। आगे सेशन को लाइक करिए जरूर बच्चों। Which of the following is not true about nuclear fusion? परमाणु संलयन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? जल्दी बताइए, जल्दी बताइए कमेंट में। ऑप्शन पहला है it produce much more energy than nuclear fission, यह परमाणु विखंडन की तुलना में बहुत अधिक ऊर्जा पैदा करती है। The process is used for making nuclear bomb, इस प्रक्रिया का उपयोग परमाणु बम बनाने के लिए किया जाता है। Electricity produce through this process is commercially less valuable than nuclear fission, इस प्रक्रिया के माध्यम से विद्युत उत्पादन परमाणु विखंडन की तुलना में व्यावसायिक रूप से कम व्यवहार है। It is a source of energy in the star, यह तारों में ऊर्जा का स्रोत है। क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है, कोई बात नहीं, आप यूपी से हैं, इंडिया के किसी कोने से भी हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। फटाफट बताइए, जल्दी से बताइए क्या होगा। देखिए मैं बताता हूं इसका इसका क्या है, चलिए बताइए।
देखिए मैं बताता हूं एक बार, दो चीजें होता है, एक परमाणु संलयन, एक होता है परमाणु विखंडन, एक होता है न्यूक्लियर फिजन और एक होता है न्यूक्लियर फ्यूजन। देखिए फ्यूजन को बोलते हैं विखंडन और फ्यूजन को बोलते हैं संलयन। जब भी कोई बड़ा परमाणु सब्सटेंस है, अगर वो टूट के छोटे छोटे टुकड़ों में बढ़ जाएगा और उस वाले टुकड़े से यह निकालेगा एनर्जी, तो उसे कहेंगे हम लोग न्यूक्लियर फिजन। और अगर छोटा छोटा पार्टिकल जुड़ के एक बड़ा पार्टिकल बन जाएगा तो उसको कहेंगे न्यूक्लियर फ्यूजन। क्या कहेंगे? Nuclear fusion. दोनों में निकलेगा क्या? एनर्जी। अगर न्यूक्लियर फिजन का बात करेंगे तो न्यूक्लियर फिजन में क्या है कि इसका यूज करते हैं परमाणु बम बनाने में, जिसको बोलते हैं एटम बम। क्या होता है? Atom bomb. और इसका यूज और, और कहां यूज करते हैं न्यूक्लियर फिजन का? बिजली बनाने में, न्यूक्लियर पावर प्लांट जो बिजली बनाते हैं ना यूरेनियम प्लूटोनियम का इस्तेमाल करके। और अगर बात करें फ्यूजन का तो इसका इस्तेमाल करते हैं हाइड्रोजन बॉम्ब में। कहां यूज करते हैं? Hydrogen bomb. अगर एक क्वेश्चन और पूछ दे कि सूर्य, सूर्य अपना ऊर्जा कैसे निकालता है, तो सन जो एनर्जी निकालता है वो क्यों निकाल, कैसे निकालता है? न्यूक्लियर फ्यूजन की वजह से। ठीक, तो ये हमारे पास दो कॉन्सेप्ट है। अब इसके हिसाब से देख लीजिए क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है दसवां का कि आ, कौन सा कथन सही नहीं है। It produce much more energy than nuclear fusion. जरूर बच्चों, न्यूक्लियर फ्यूजन में एनर्जी ज्यादा निकलेगा, इसमें निकलेगा मैक्सिमम और इसमें कम निकलेगा मिनिमम। मतलब इन दोनों में कंपेयर करें तो एनर्जी इसमें क्या होगा कम, इसमें क्या होगा ज्यादा। तो ये वाला कथन क्या है? सही है। उसके बाद it it the process is use for making nuclear bomb. नहीं, न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं किसका? फिजन का, फ्यूजन का नहीं। तो ये वाला कथन क्या हो गया? गलत हो गया। क्लियर? अब आगे देखना ही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बोला name the high frequency radiation produced in the nuclear reaction and also emitted by the radioactive nuclei that are used in the medicine to destroy cancer cell. Question बोल रहा है परमाणु प्रतिक्रियाओं में उत्पन्न और रेडियोधर्मी नाभिक द्वारा उत्सर्जित उच्च आवृत्ति विकिरण जो कैंसर कोशिकाओं को नष्ट करने के लिए दवा में उपयोग किया जाता है, उसका नाम क्या है? ऑप्शन पहला है गामा रे, दूसरा है अल्ट्रावायलेट रे, तीसरा है लाइट वेव्स या एक्सरे। जल्दी से आंसर बताइए कमेंट में। ये सब क्वेश्चन बच्चों एकदम टॉप क्लास का क्वेश्चन है, ये सब क्वेश्चन आने की चांसेस सबसे अधिक एग्जाम में। जल्दी बताइए, आंसर नहीं आ रहा है आप लोग का, जल्दी बताइए, क्वेश्चन के साथ आंसर दीजिए बच्चों। अरे बिल्कुल मॉक से क्वेश्चन आएगा, मॉक मॉक ऐसा फ्रेम किया गया है। अभी तो मैं थोड़ा सा साइंस वाला पार्ट करा रहा हूँ, अब डेली ग्यारह बजे मॉक चलेगी डेली बिहार का, और पूरा एकदम ताबड़तोड़ Current Affairs भी होगा उसमें, जीएस के पार्ट भी होंगे, History Polity Economics वगैरह भी आएंगे, सब कुछ आएगा उसमें ना, ताकि ऐसे सेट बनाया जाएगा बच्चों, टीम ऐसे बनाती है ताकि आपका मैक्सिमम मैक्सिमम क्वेश्चन एग्जाम में लड़ सके। तो देखिए बच्चों, कभी कैंसर वाले हॉस्पिटल में जाइएगा तो वहां गामा रूम दिखेगा। गामा क्या होता है, देखिए होता कैंसर कैसे, आप अपने गाल को दबाइए वो स्पंजी होगा, अपने हाथ को दबाइए स्पंजी होगा। हमारा पूरा बॉडी बना है सेल से, सेल मतलब होता है कोशिका। अब यही सेल जब जमना शुरू हो जाता है तो वो बन जाता है क्या, ट्यूमर। क्या हो जाता है? ट्यूमर, मतलब सेल फ्री है मूव करने के लिए, और जब ये हार्ड हो जाएगा तो क्या होगा? ट्यूमर बन जाएगा। इसी ट्यूमर को काटने के लिए, मारने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं किसका? गामा रे, है ना। और कैंसर बहुत घातक रोग है बच्चों, कर्क रोग, और बहुत लोग इससे मरते हैं हर साल, है ना। आगे क्वेश्चन नंबर बारह, minus forty degree Fahrenheit equal to how many degree on the Celsius scale? चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट सेल्सियस स्केल पर कितने डिग्री के बराबर होता है? जल्दी बता दीजिए। ये क्वेश्चन हर बार एग्जाम में आता है बच्चों कि कि, कितना डिग्री पे और डिग्री सेल्सियस और फ़ारेनहाइट बराबर हो जाएगी, जल्दी बताइए। कितने डिग्री पे डिग्री सेल्सियस और फ़ारेनहाइट बराबर हो जाएगी, जल्दी बताइए। क्या होगा? माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस पे, याद रखिएगा माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस पे डिग्री सेल्सियस और फ़ारेनहाइट क्या हो जाएगा? इक्वल हो जाएगा। क्लियर? ये क्वेश्चन हर बार एग्जाम में आता है बच्चों, स्टार लगा लीजिएगा, ठीक। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह, an instrument called dash measures the electric potential difference in a circuit. Dash नामक उपकरण एक परिपथ में विद्युत विभवन के अंतर को मापता है। देखिए जो होता है क्या, समझिए ध्यान से। आ, कभी देखिए घर में पहले होता है स्टेबलाइजर, या फिर एसी में देखिएगा छोटा सा ऐसा, या फिर समरसेबल पंप होगा आपका, एसी में डिजिटल वाला आता है, ऐसा एक इंस्ट्रूमेंट लगा रहता है, देखे होंगे, और यहाँ पे लिखा रहता है जीरो वन टू ऐसे करके दो सौ चालीस वगैरह, है ना। तो ये नापता है वोल्टेज। क्या नापता है हम लोग का? वोल्टेज, जिसे बोलते हैं हम लोग क्या? वोल्ट मीटर। क्या बोलते हैं हम लोग? वोल्ट मीटर से नापते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस, उसी को बोलते हैं हम लोग क्या? वोल्ट, वोल्टेज। क्या बोलते हैं हम लोग इसको? वोल्टेज से नापते हैं हम लोग वोल्ट मीटर। क्लियर? फटाफट बताइए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है what does ECG stand for? ECG क्या है? देखिए डॉक्टर के पास कभी गए होंगे किसी को लेकर तो बोलता होगा कि ईसीजी करा के लाओ, है ना। ईसीजी क्या होता है जल्दी कमेंट बताइए। ECG, electrocardiograph, electric coronagraph, electric coronarigram या नन ऑफ द अबव। जल्दी बताइए क्या होगा इसका आंसर। क्वेश्चन के साथ आंसर दीजिए बच्चों, तब समझ में ज्यादा अच्छा आएगा। फोर्टीन का आंसर बताइए, फोर्टीन का। देखिए भाई डॉक्टर के पास कभी जाइएगा तो अगर किसी का हार्ट अच्छी, डॉक्टर के पास देखिएगा एक कान में ऐसा इंस्ट्रूमेंट लगाते हैं और हार्ट बीट को सुनते होंगे, धक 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 करता है। तो ब्लड फ्लो को चेक करने के लिए ही वो देखते हैं, डॉक्टर यहाँ लगाए यहाँ लगाए सुन लिए। डॉक्टर साहब को कोई शौक नहीं है कि हेडफोन लगा के सुन रहे हैं इस टाइप का, है ना। तो डॉक्टर साहब करते क्या है, वो देखते हैं कहाँ पे ब्लड जा रहा है। अगर डॉक्टर को स्टेथोस्कोप, उसको बोलते हैं स्टेथोस्कोप, अगर उससे समझ में नहीं आता है तो डॉक्टर साहब आपको एक टेस्ट लिखते होंगे कि जाके टेस्ट करवाओ, जिसका ईसीजी का। ईसीजी का टेस्ट कराते हैं हार्ट के लिए, किसके लिए कराते हैं? हार्ट में। और इसका फुल फॉर्म होगा इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। क्या होगा? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। अगला नेक्स्ट पंद्रह, which of the following device convert chemical energy into electrical energy. निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलती है? रसायन मतलब केमिकल। देखिए एक है law of conservation of energy, ऊर्जा संरक्षण का नियम। ऊर्जा को ना तो बनाई जा सकती है ना तो नष्ट की जा सकती है, इसे केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित की जा सकती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए आप गांव-गांव जाइएगा, पहले गांव में बड़ा सा जनरेटर होता था, याद है? और जनरेटर में क्या होता था, लेते थे को, कोई जो, जो इसको बॉडी वॉडी है घुमाते थे, घुमाते खूब घुमाते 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 क्या होता था, खूब सारा धुआं फेंकता था और घर में बिजली आ जाती थी, है ना। और उसी धुआं पे कुछ लोग नाच भी लेते थे, नहीं तो अब क्या है यहाँ पे कि वही पूछेगा आपसे एग्जाम में कि वहां पे क्या हुआ, हम दिए फोर्स, तो वहां क्या हुआ, मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट किया इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। उसी तरह घर में पानी जब भरते हैं टंकी में तो मोटर को ऑन कीजिएगा, तो जैसे स्विच को ऑन करते हैं इलेक्ट्रिक एनर्जी देते हैं, मोटर घूमना शुरू हो जाता है, तो मैकेनिकल एनर्जी में। तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऊर्जा बदल रहा है। जैसा आप लोग का भी आंसर आ रहा है सही, आ, बी बी कोई बोल रहे हैं, कुछ लोग ए बता रहे हैं। Which of the following device convert chemical energy, chemical energy को बदलेगा इलेक्ट्रिकल एनर्जी, वो कौन है, बैटरी। जनरेटर में क्या होगा बच्चों, जनरेटर में होगा मैकेनिकल एनर्जी को बदलते हैं किसमें, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। डायनेमो में बात करेंगे तो क्या होगा, डायनेमो में सेम होगा बच्चों, मैकेनिकल एनर्जी को बदलेंगे किसमें, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। उसके बाद इन्वर्टर में क्या होगा, इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रिकल को इलेक्ट्रिकल, मतलब वहां पे वो होता है डीसी एसी कन्वर्सन। आगे next question number सोलह, which of the following scientist won the Nobel Prize in Physics in 1918 for the discovery of energy quanta. 1918 में एनर्जी क्वांटा की खोज के लिए निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने भौतिकी का नोबेल पुरस्कार जीता? बताइए बच्चों, भौतिकी का नोबेल पुरस्कार जीतने वाले कौन थे? इसका आंसर होगा Max Carl Ernst Ludwig Planck, ठीक है बच्चों, इसका आंसर क्या होगा, मैक्स कार्ल। मैक्स कार्ल साहब ने जीता था क्या, क्वांटा की खोज किए थे, इसके लिए इनको नोबेल प्राइज मिला था 1918 में। नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट कीजिए बच्चों क्विक रूप में। Tesla is the unit of, tesla किसका यूनिट जल्दी बताइए। Tesla is the unit of, tesla किसका यूनिट जल्दी बता दीजिए, ये तो आसान क्वेश्चन है। Electron electric conductance, magnetic flux density, capacitance या मैग्नेटिक फ्लक्स, जल्दी से कमेंट में आंसर बताते रहिए बच्चों, क्वेश्चन के साथ आंसर लिखिए, मैं बार बार बोल रहा हूं। जैसे क्वेश्चन नंबर सत्रह लिखिए, उसके बाद आंसर दीजिए तो ज्यादा सही लगेगा। डी डी बता रहे हैं, Sheela Kumari D, Shriman Kumar D, Rupesh B बता रहे हैं, रंजन कुमार भी बी बता रहे हैं, एलिसा बी बता रहे हैं, पंद्रह का बी बी। देखिए क्वेश्चन है बच्चों, टेस्ला यूनिट किसका है? टेस्ला यूनिट होता है किसका? मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी का। मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी क्या होता है? सस्ता भाषा में समझ लीजिए, जैसे हमारे पास कोई मैग्नेट है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल, और मैग्नेटिक फील्ड लाइन कहां से पास होता है बच्चों? नॉर्थ से साउथ की तरफ। तो कोई भी कोई भी मान लीजिए कोई भी सब्सटेंस है, कोई भी चीजें हैं, और उस सब्सटेंस पे क्या हो रहा है ना, कितना मैग्नेटिक फील्ड लाइन पास हो रहा है उसी को बोलते हैं मैग्नेटिक फील्ड डेंसिटी। मतलब किसी भी वस्तु से कितना मैग्नेटिक फील्ड लाइन पास हो रहा है उसी को बोलते हैं क्या हम लोग, उसी को बोलते हैं हम लोग मैग्नेटिक फील्ड डेंसिटी। और इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी। अगला, क्वेश्चन नंबर 19 बच्चों, question nine, which of the following is the correct equation of motion. निम्नलिखित में से कौन सा गति का सही समीकरण है? तीन इक्वेशन होता है बच्चों। पहला होता है v equal to u plus A T, दूसरा होता है v square equal to u square plus two A S, और तीसरा होता है s equal to U T plus half A T square. ये तीन इक्वेशन होता है बच्चों किसका? इक्वेशन ऑफ मोशन का। V होता है फाइनल वेलोसिटी, u है इनिशियल, v मतलब अंतिम वेग, u क्या होगा प्रारंभिक वेग, a क्या होगा एक्सेलरेशन, t क्या होगा टाइम, है ना, और s क्या है डिस्टेंस। तो यही तीन इक्वेशन होता है बच्चों। तो इस इक्वेशन से आप देख लीजिए कौन सा इक्वेशन सही है और बता दीजिए कमेंट में जल्दी से कौन सा आंसर सही होगा, जल्दी बताइए, इसी पे बैठा लीजिए। V equal to u plus v square plus u square plus two S, और तीसरा है हमारा s equal to u t plus half A T square. Option number D बता रहे हैं नालायक को, कंपेयर कर लीजिए, कंपेयर। देखिए ये वाला क्वेश्चन नहीं हो जाएगा बच्चों, देखिए ये वाला क्वेश्चन इसे कर लिया, देखिए इसी को कन्वर्ट कर लिया। अगर मैं टू से टू से डिवाइड और मल्टीप्लाई कर लूँ तो ये टू क्या उधर चला जाएगा, तो टू एस नहीं हो जाएगा, और यहाँ पे क्या होगा टू यू टी कर सकते हैं हम लोग, प्लस क्या कर सकते हैं ए टी स्क्वायर, तो यही वाला तो आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा, सी। आंसर दे के भी आप लोग नहीं बना पाते हैं, कैसे होगा? इसलिए बच्चों बिहार में एक एग्जाम होता है जिसमें आपको बुक ले आना अलाउ होता है। जैसे बिहार सचिवालय का कभी एग्जाम दीजिएगा ना तो सर आपको तीन बुक ले आना अलाउ होगा, एक मैथ का, रीजनिंग का और जीएस का, है ना। उसके बाद ही बच्चे वहां पे क्वालिफाई नहीं कर पाते आप ही लोगों की वजह से, क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन देने के बाद भी आप लोग नहीं बना पा रहे हैं, तो वहां पे किताब लेके क्या छाप पाएंगे? सरकार को कितना कॉन्फिडेंट है कि बच्चे को किताब लाना अलाउ भी कर देंगे तो वो आंसर नहीं दे पाएंगे। अगला, which of the following is the basic SI unit of thermodynamics temperature? Thermodynamic ऊष्मागतिकी तापक्रम का मूल एसआई मात्रक निम्नलिखित में से कौन सा है? देखिए जो होता क्या है, देखिए वही बताए थे मूल मात्रक सात तरह का होता है और इसमें एक होता है टेम्परेचर। क्या होता है? टेम्परेचर। टेम्परेचर क्या होता है? ताप, है ना। और टेम्परेचर का एसआई यूनिट होता है केल्विन। क्या होता है? केल्विन, याद रखिएगा केल्विन में ही हम लोग दिखाते हैं इसको, ठीक है। एसआई यूनिट ऑफ टेम्परेचर बोलेगा तो केल्विन, तो ऑप्शन नंबर ए होगा सही। Next question, question number twenty, which of one of the following waves are used by the common TV remote control. घर में टीवी रिमोट कंट्रोल होता है बच्चों, तो एक सामान्य टीवी रिमोट कंट्रोल द्वारा निम्न में से किस तरंग का उपयोग किया, उपयोग किया जाता है? देखिए टीवी रिमोट कंट्रोल क्या होता है, आप कभी घर में बच्चों आप टीवी का रिमोट लीजिएगा या एसी का रिमोट लीजिएगा और कैमरा खोल कैमरा खोल लीजिएगा और उसके आगे एक छोटा सा बल्ब होता है, देखिएगा रिमोट के आगे एक छोटा सा बल्ब होता है, उस बल्ब को, रिमोट यहाँ पे नहीं है, दिखा देखिएगा, बल्ब होता है, उस बल्ब पे अगर कैमरा रखिएगा बच्चों तो वहां पे आपको रेड रेड सा दिखेगा। क्या दिखेगा? रेड रेड सा लाइट दिखेगा। तो रिमोट से आप यहाँ दबा रहे बटन, चैनल चेंज हो जा रहा है। क्यों? क्योंकि रिमोट से निकल रहा है एक वेव, उस वेव का नाम क्या है बताइए?
बता, कुछ लोग सही बता रहे हैं, कुछ लोग गलत बता रहे हैं, जल्दी से क्या होगा जल्दी बताइए। ऑप्शन नंबर इंफ्रारेड रे होगा बच्चों, I R रे होता है, क्या होता है? इंफ्रारेड रे। ऑप्शन नंबर क्या होगा? डी सही। अगला क्वेश्चन नंबर 22, in which medium does sound travel faster? ध्वनि किस माध्यम में तेजी से यात्रा करती है? जल्दी से देखिए, जो ध्वनि मतलब होता है साउंड, साउंड क्या होगा? साउंड की, साउंड को चलने के लिए चाहिए मीडियम, बिना मीडियम का साउंड नहीं चल सकता है, इसलिए ध्वनि जो है चलने के लिए कोई माध्यम चाहिए, इसलिए ध्वनि को बोलते हैं हम लोग मैकेनिकल वेव। क्या बोलते हैं? यांत्रिक तरंग। क्या बोलेंगे? यांत्रिक तरंग, मैकेनिकल वेव बोलते हैं किसको। और ऐसे वेव जिसको चलने के लिए कोई मीडियम नहीं चाहिए उसे बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। इसी को बोलते हैं बच्चों विद्युत चुंबकीय तरंग, है ना, जिसको चलने के जैसे, जैसे हो गया हमारा बीटा रे, कौन सा हो गया, जैसे मान लीजिए हम बात कर ले बीटा रे का बदले गामा रे हो गया हमारा, एक्स रे हो गया, इन सबको चलने के लिए कोई मीडियम नहीं चाहिए। तो साउंड को मीडियम चाहिए चलने के लिए। जैसे यहाँ पे अगर हवा है और यहाँ पे मैं अचानक से यहाँ से सारा हवा खत्म हो जाए तो मेरा मुंह केवल आपको ऐसे हिलता हुआ दिखेगा, है ना, लेकिन वो आवाज जाएगा ही नहीं। तो वहां पे क्या होगा, सबसे अधिक स्पीड ऑफ साउंड होती है सॉलिड में, फिर होता है लिक्विड में, और फिर किसमें होता है? गैस में, याद रखिएगा, ठीक। तो ठोस में सबसे स्पीड अधिक होगी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन 23 बच्चों जल्दी बताइए फटाफट से। The image form in a plane mirror, समतल दर्पण में बनी छवि डैश होती है, जल्दी बता दीजिए। डिमिनिश्ड, ब्लर्ड और इन्वर्टेड, लेटरली इन्वर्टेड या मैग्नीफाइड, छोटी होती है, धुंधली और उल्टी होती है, प्रस्ताव अवधि होती है या अवधि। देखिए क्या है बच्चों, समझिए ध्यान से। अगर कभी प्लेन मिरर, समतल मिरर के सामने आप लोग, जैसे अभी आप लोग तैयार होते हैं कहीं बाहर जाने के लिए तो फेयर लवली और फेयर एंड हैंडसम लगाते हैं ना, लड़का लोग तो खूब फेयर लवली लगाता है गोरा दिखने के लिए, नहीं तो अब होता है क्या है कि फेयर लवली लगाते हैं तो एक चीज देखिए, अगर मान लीजिए आपके राइट साइड में कोई दाग लग गया है तो आपको लगेगा बाएं साइड में है, या मिरर के सामने खड़ा होकर खाइएगा इस तरह से तो आपको लगेगा दाएं हाथ से खा रहे, लगेगा बाएं हाथ से खा रहे हैं। तो ये क्या होता है, आपका दायां बायां दिखता है और बायां दायां दिखता है। आप लोग रीजनिंग में चैप्टर पढ़ते होंगे, मिरर इमेज पढ़ते हैं ना, मिरर में वही दिखाया जाता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए यहां मैं लिख दूं क्या, ए बी सी, तो आपको दिखेगा ऐसा, है ना, तो उसी को बोलते हैं क्या, लेटरली इन्वर्टेड। क्लियर, दायां बायां बायां दायां। अगला क्वेश्चन नंबर 24, Becquerel is the unit of measurement of, Becquerel dash के मापन की इकाई है। ऑप्शन है पहला रेडियो एक्टिविटी, वेलोसिटी, कंडक्टिविटी या रेसिस्टिविटी। फटाफट से बताइए। देखिए हेनरी बेक्वेरल ने किसकी खोज की, समझिएगा ध्यान से। देखिए जैसे आप लोग जब बहुत ज्यादा खाना खा लेते हैं तो आप लोग मारते हैं ढकार, ढकार जब मारते हैं बच्चों तो क्या होता है, क्योंकि आप ज्यादा खाना खा लिए या कुछ लोग और भी कुछ चीजें मार देते हैं और माहौल को मस्त कर देते हैं ना, तो वो वाला बात नहीं कर रहे हो। ढकार जब आप मारते हैं क्यों, क्योंकि आप ज्यादा खा लिए, पेट का सारा गैस बाहर निकला। उसी तरह से होता क्या है, पढ़ाएंगे Biology में बच्चों डाइजेस्टिव सिस्टम तो समझाएंगे।
ऐसा कोई भी एलिमेंट जिसका एटॉमिक नंबर परमाणु क्रमांक तिरासी या उससे अधिक हो, क्या बोले, ऐसा कोई भी एलिमेंट जिसका परमाणु क्रमांक तेईस या उससे अधिक होगा वो अपने आप में अस्थायी नहीं होती है। तो स्थिति को प्राप्त करने के लिए वो अपने से तीन चीजों को निकालती है, अल्फा, बीटा और गामा। इसी प्रोसेस को बोलते हैं हम लोग क्या, रेडियो एक्टिविटी, जिसे बोलते हैं क्या हम लोग, रेडियो धमिता। क्लियर? तो इसका खोज करने वाले कौन थे, एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था हेनरी बैक्वेरल। क्या था, हेनरी बैक्वेरल। और उन्होंने ही अपने नाम पे इसका यूनिट रख दिया बैक्वेरल, तो वो क्या हो गया, radio activity. Option number A सही हो जाएगा। क्लियर? आगे, weber is the unit of, weber किसका यूनिट जल्दी बताई दीजिए। Weber is the unit of, weber किसका यूनिट है? कोई बात नहीं, जो लेट आए हैं उससे भी कोई दिक्कत नहीं, जहां से शुरुआत है ना, जब जगो तब सवेरा, क्वेश्चन करना शुरू कीजिए। Weber is the unit of, बताइए जल्दी से, वेबर किसका यूनिट है? कमेंट बताते रहिए बच्चों, कमेंट में आंसर देते रहिए। अरे हेल्प करने की क्या जरूरत है, कोई लोग हेल्प मांग रहे हैं, मार देंगे घुसा यहीं से भी। मेरे पास एक Technology, यहां से घुसा मारूंगा वहां नाक टूट जाएगा। क्वेश्चन आए करना शुरू कर दीजिए, हेल्प करना क्या मतलब। पच्चीसवां क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है, वेबर किसका यूनिट होगा? ये होगा मैग्नेटिक फ्लक्स का। किसका होगा? मैग्नेटिक फ्लक्स का। आगे, what is the name of the force which with which earth pull everything toward itself? उस बल का नाम क्या है जिसके द्वारा पृथ्वी सब कुछ अपनी ओर खींचता है? Air pressure, thrust, gravity, resistance. वायु दाब, अभिप्लन, गुरुत्वाकर्षण या प्रतिरोध। देखिए है क्या बच्चों, ग्रेविटी अगर नहीं होगा बच्चों तो हम लोग, जैसे मैं खड़ा होकर पढ़ा रहा हूँ ना, पढ़ा ही नहीं पाऊंगा। जीरो ग्रेविटी में कभी जाइएगा तो मैं ऐसे उड़ता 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 आऊंगा और ऐसे ऐसे बोर्ड पे लिखूंगा। देखिए होंगे कि जब जाते हैं एस्ट्रोनॉट वगैरह जाते हैं अंतरिक्ष में तो देखिएगा लोग क्या करते हैं, आ, उड़ते हैं ना, फ्लाइंग करते रहते हैं। तो ग्रेविटी ही है सब कुछ, जिसके कारण आइंस्टीन के सर पे क्या गिरा था, सेब गिरा था, और वो क्या हो गए थे, डिस्कवरी किए थे ग्रेविटी का। और ग्रेविटी का बच्चों एक फॉर्मूला भी याद रखिएगा, तो यहाँ पे होता है अगर फोर्स पूछ दे तो होगा ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का, तो G M one M two by R square. मतलब कोई दो बॉडी अगर दूरी पे है, अगर इसका मास एम वन है, इसका मास एम टू है, इन दोनों के बीच की दूरी आर है, तो इन लोग के बीच में कितना फोर्स लगेगा, उस फोर्स को निकालने के लिए हम लोग फॉर्मूला यूज करते हैं G equal to M one M two by R square. ठीक है, आगे क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, an instrument called the dash measures the electric current in a circuit. Electric current को नापने के लिए, विद्युत धारा को नापने के लिए किस उपकरण का इस्तेमाल करते हैं? एमीटर, ओममीटर, थर्मोमीटर या गायरोस्कोप? जल्दी बता दीजिए।
जल्दी बताइए क्या होगा? ये होगा बच्चों एमीटर। देखिए वही बताए, समरसेबल पंप आपके घर में होगा, या देखिएगा समरसेबल पंप में दो गो बटन होता है, एक लाल रंग का एक हरे रंग का, बटन दबाते ऑन कर देते हैं ना। और यहाँ पे दो मीटर होता है इस टाइप से, एक मीटर होता है वोल्टेज नापने के लिए और एक होता है करंट नापने के लिए। जो करंट नापने के लिए जो होता है उसे बोलते हैं हम लोग क्या, एमीटर। क्या बोलते हैं? एमीटर। क्लियर। आगे क्वेश्चन नंबर 28, which of the following characteristic of sound is measured in hertz? Hertz में ध्वनि की निम्नलिखित विशेषताओं में कौन सी मापी जाती है? हर्ट्ज क्या है बच्चों? देखिए अगर मैं वेव का बात करूं तो पहला है loudness of the sound, intensity of the sound, wavelength of the sound, frequency of the sound, ध्वनि की प्रबलता, ध्वनि की तीव्रता, ध्वनि की तरंग दैर्घ्य, ध्वनि की आवृत्ति। देखिए होता है क्या बच्चों, समझिए कुछ वर्ड्स ले यहाँ ध्यान से। अगर मैं ऐसे बनाता हूँ एक वेव, कितना वेव बना, एक ऊपर वाला और एक नीचे वाला मिलके एक वेव कहलाता है, एक ट्रफ और एक क्रस्ट मिलके एक वेव। फिर मैं आगे चलता हूं तो ये कितना वेव बन गया, सॉरी वन वन कर दीजिए, ये दूसरा वेव बन गया। मैं कहता हूं दो वेव बनता है एक सेकंड में, कितने सेकंड में, दो वेव बनता है एक सेकंड में, तो इसकी फ्रीक्वेंसी हो जाएगी टू हर्ट्ज। कितनी हो जाएगी, टू हर्ट्ज की। क्लियर, याद रखिएगा। तो जितना वेव एक सेकंड में बनता है उसको बोलते हैं फ्रीक्वेंसी, और फ्रीक्वेंसी क्या है और हर्ट्ज किससे नापते हैं, फ्रीक्वेंसी के, तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा सही। आगे क्वेश्चन नंबर 30, when a body rolls over the surface of another body the resistance to uh, to its motion is called। जब कोई पिंड दूसरे पिंड की सतह पर लुढ़कता है तो उसकी गति के प्रतिरोध को क्या कहते हैं? देखिए बच्चों, फ्रिक्शन मतलब होता है घर्षण। फ्रिक्शन मतलब क्या होता है, घर्षण। जैसे मान लीजिए मैं चल पा रहा हूं, क्यों? क्योंकि मेरे जूते और मेरे फर्श के बीच में फ्रिक्शन है। कार क्यों घूमता है चक्का के बीच में? कार के चक्के और रोड के बीच में लगता है फ्रिक्शन। फ्रिक्शन मतलब होता है घर्षण। क्या होता है, घर्षण। अब देखिए फ्रिक्शन के एक दो चीज समझिएगा, ड्रैग तो नहीं होगा, फ्लूइड फ्रिक्शन भी नहीं होगा। अब इन दोनों में देखिए स्लाइडिंग और रोलिंग क्या होता है। जैसे एग्जांपल के लिए कि मैं दो इंक्लाइंड प्लेन बनाता हूं, एक जगह पे रख देता हूं क्या, इस तरह का बॉक्स, स्क्वायर बॉक्स। तो स्क्वायर बॉक्स क्या करेगा, ये स्लाइड होके आएगी कि घूम के आएगी, ये स्लाइड करेगी, घिस के आएगी, है ना। और यहीं पे अगर बॉल रख दूं तो बॉल घूमते घूमते आएगी। तो जब कभी कोई चीज रोल करके घूम के आती है तो उसको कहते हैं रोलिंग फ्रिक्शन, और जब कोई खींच के आती है उसको बोलते हैं स्लाइडिंग फ्रिक्शन। याद कीजिए स्कूल में आप लोग जाते होंगे, इस तरह से सीढ़ी टाइप का बना होता था और जाते थे ऊपर ऐसे स्लाइड, जिसको बोलते हैं ससरवा, है ना, देसी भाषा में बिहार में ससरवा बोलते हैं इसको। यहाँ पे जाते थे खड़े होके, तो आप जो स्लाइड करते थे ससरवा, ससरना मतलब स्लाइड करना, तो उसे बोलते थे स्लाइडिंग फ्रिक्शन। तो यहाँ पे बोल रहा है रोल कर रहा है, रोल मतलब क्या रहा है, पिंड घूम रहा है, तो उसका क्या हो जाएगा, रोलिंग फ्रिक्शन। क्या हो जाएगा, rolling. Clear. Next question.
अगला question, what is the SI unit of mutual induction? Mutual induction का एसआई यूनिट क्या है, बताइए जल्दी से, जल्दी जल्दी आंसर बता दीजिए। ये सब तो ये अभी दो यूनिट बता दिए, एक मैग्नेटिक फ्लक्स बताया गया, मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी बताया गया है ना। तो इसी तरह से क्या होगा इसका, इसका होगा कौन सा हमारा, इसका हो जाएगा हमारा आंसर हेनरी। कौन हो जाएगा? हेनरी। तो अगर पूछेगा म्यूचुअल इंडक्शन का यूनिट क्या होगा तो वो क्या हो जाएगा? हेनरी। क्लियर। आगे next question, what is the approximate speed of sound in the distilled water at 25 degree Celsius? 25 degree Celsius या 70 डिग्री फ़ारेनहाइट पे पर अशुद्ध जल में ध्वनि की अनुमानित गति क्या होती है? ये थोड़ा सा डाटा वाला क्वेश्चन हो गया। ऐसा क्वेश्चन इसलिए डाला हूं कि इस टाइप का एक आध क्वेश्चन आपके सेट में होगा जिसको जो आप जो मदद करेगा कट ऑफ को गिराने में, है ना। तो कट ऑफ को गिराने में मदद करेगा तो आपको नहीं गिरना है। अगर आप करके गए, देखिए कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं, देखिए बच्चा जब 100 क्वेश्चन एग्जाम में देखता है तो अगर उसमें से 30 क्वेश्चन एकदम बच्चा वाला आ गया तो आपको लगता है पेपर इजी आया है, तो जान के एग्जामिनर 30 क्वेश्चन बच्चा वाला डालता है ताकि आप एग्जामिनर का बाहर आके बुराई नहीं करें, है ना। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, <coughs> इसी में कुछ बच्चे 70 क्वेश्चन करेंगे तो 70 लगभग लगभग एवरेज सब कर लेता है, लेकिन जो बचा अब 30 क्वेश्चन, इस 30 क्वेश्चन में ही बच्चों खेला होवे, है ना, खेला होता है। मतलब इस 30 क्वेश्चन का जो कम से कम 15-20 क्वेश्चन करेगा वही कट ऑफ को क्या करेगा, पार करेगा। तो इस टाइप का क्वेश्चन इसलिए दिया जाता है जिसको आया वो कट ऑफ लिस्ट में, जो नहीं आया खेला खत्म, है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा 1498 metre per second. Clear. Next question number 32 बच्चों, In an image formed by a mirror, the left of the object appear on the right and right appear on the left. This is called. दर्पण द्वारा बनाई गई छवि में वस्तु का बायां दायां और दाईं दिखता है और दायां बाईं और दिखता है। बच्चा बताया बच्चों लेटरल इन्वर्सन, मतलब बताया था ना मिरर में कि उल्टा दिखेगा आपको, अगर ए बी सी है तो कैसा दिखेगा, सी बी ए दिखेगा। तो इसी को बोलते हैं क्या, लेटरल इन्वर्सन। क्लियर, क्या बोलेंगे, लेटरल इन्वर्सन। क्लियर क्लियर। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है बच्चों, अगला क्वेश्चन है a force due to which moving object wind and water current tend to deflect to the right in the north hemisphere and left in the south hemisphere known as. किस बल के कारण गतिमान वस्तुओं वायु या जल का प्रभाव उत्तरी गोलार्ध में दाईं और दक्षिणी गोलार्ध में बाईं ओर होता है? देखिए magnetic force, Coriolis effect, endogenic force या अप्लाइड फोर्स। देखिए होता क्या है, अगर पृथ्वी देखिए बच्चों रोटेट करता है अपने अक्ष पे, ये घूमता है कहाँ, वेस्ट टू ईस्ट, ये नॉर्थ हो गया और ये साउथ। जब पृथ्वी को ऊपर से देखिए ना तो पृथ्वी ऐसे घूमेगा, है ना, ऐसे घूमेगा तो एक फोर्स लगेगा इधर और नीचे क्या लगेगा, फोर्स उधर। इसी कारण क्या होता है, समुद्र में लहरें भी आती है, one of the one of the reason, ऐसा बहुत सारा रीजन है। तो इस तरह के फोर्स को बोलते हैं कोरियोलिस फोर्स। क्या बोलते हैं हम लोग, कोरियोलिस फोर्स। क्लियर। अगला, बहुत बढ़िया, कुछ लोग सही आंसर दिए हैं। 34, what is the SI unit for the measuring of the pressure? दाब की माप की एसआई यूनिट क्या होगा? प्रेशर। एक तो प्रेशर आपके खोपड़ी पर लगता होगा कि एग्जाम में क्वेश्चन कैसा आएगा।
है ना। अरे किसी सर के बारे में यहाँ बुराई नहीं करना है, सारे सर अच्छे होते हैं, है ना। चलिए देखिए बच्चों क्या बोले हम लोग। आ, ऐसा देखिए क्या है, कोई सतह है मान लीजिए, कोई सरफेस है और सरफेस पे कोई भी फोर्स अगर 90 डिग्री पे लगेगी तो उसी को कहते हैं हम लोग क्या, प्रेशर। मतलब एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले लंबवत बल को दाब कहते हैं। Force acting perpendicularly on a unit area of surface, उसे बोलते हैं प्रेशर, है ना। <coughs> और प्रेशर का यूनिट क्या होता है, पास्कल। क्या होता है बच्चों, पास्कल, है ना। या बहुत जगह पे टॉर भी कह देते हैं, क्या कहते हैं, टॉर भी। लेकिन एसआई यूनिट क्या होगा, पास्कल, ठीक। तो बोलते हैं क्या है, SI unit of the measure by pressure कौन, पास्कल, ठीक है। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है जो 35, an EEG is a test used for evaluation the electrical activity in the brain, select the full form of EEG. EEG क्या होता है बच्चों, अगर आपका खोपड़ी ढंग से काम नहीं करे, आपका दिमाग ढंग से काम नहीं करेगा, तो क्या होता है कि डॉक्टर साहब आपको टेस्ट लिख देंगे। अगर पगला हो जाएंगे, दिमाग बढ़िया से काम नहीं कर रहा है, परेशान रहेंगे, तो डॉक्टर क्या लिखेंगे, क्या होता है बच्चों, तो उसमें क्या होता है, डॉक्टर साहब क्या लिखते हैं, टेस्ट। तो इस तरह का अगर जाइएगा डॉक्टर के पास, डॉक्टर आपके ब्रेन में क्या करेंगे ना, इस टाइप का एक तार टाइप का लगाते हैं, बहुत सारा तार है ना, इन सब तार को ले जाके Computer वाले एक डिवाइस में लगा देते हैं और आपके ब्रेन में कहाँ पे ब्लड फ्लो कर रहा है और कहाँ पे क्या हो रहा है उसको बोलते हैं ईईजी। ईईजी मतलब इलेक्ट्रोएन्सेफलोग्राफ। क्या होता है, देख लीजिए वह कौन सा है, electro essential graph, electro encephalograph, electro encephalo, थोड़ा स्पेलिंग गलत है बच्चों, क्या इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राम, इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राफी, इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राफ। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चों, option electroencephalograph, option number B सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों, बी फॉर बॉम्बे सही। क्लियर। तो ये बच्चों ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो एग्जाम में आने की चांसेस सबसे अधिक है, है ना। और ये तरह का सीरीज जो है बच्चों आपका डेली चलेगा 11 बजे। सब लोग जोड़ लिए, अविनाश सर के साथ जुड़ना ना भूलें। कितना बजे, 11 बजे सुबह मॉक चलेगा। और इसमें मैं कोशिश करूंगा कि सारा सेगमेंट को खत्म कर करा देने का। Physics हो गया, Physics भी, Physics रिलेटेड भी क्वेश्चन हम लोग देखें आज, फिर हम लोग Chemistry से भी देखेंगे, फिर हम लोग देखेंगे किससे, Biology से रिलेटेड भी क्वेश्चन देखेंगे, फिर History भी पढ़ना है हमें, फिर Polity भी देखेंगे क्वेश्चन, और इको हो गया, Geography हो गया, और Current Affairs. और एक चीज बच्चों और, मैं अभी आप मतलब कुछ दिनों में आपके लिए एक सीरीज लेके आऊंगा, मतलब जनवरी से लेकर, कब से, जनवरी से लेकर अगस्त तक का पूरा Current Affairs, है ना, मतलब महा मैराथन चलेगा, मतलब जनवरी से। और ये बिहार स्पेशल Current Affairs होगा। क्या होगा, बिहार स्पेशल Current Affairs. मतलब नॉर्मल Current Affairs तो आपको हर जगह मिल जाता होगा, है ना, नॉर्मल Current Affairs आपको हर जगह मिल जाता है, है ना। तो उसी में क्या होता है कि आपको लेकिन ये वाला Current Affairs नहीं मिलेगा। तो बिहार में जनवरी से लेकर अगस्त तक बीच में जो भी चीजें हुई है उन सभी चीजों का एक मॉक मैराथन होगा। उस Current Affairs को अगर आप लोग पढ़ लेंगे तो उस में क्या होगा, उस केस में हम लोग क्या करेंगे कि आपका कोई भी बिहार से रिलेटेड भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, क्योंकि यहाँ पे छह से सात क्वेश्चन आपका बिहार स्पेशल भी आने वाला है। क्लियर? ठीक है। प्यार मोहब्बत इतना आप लोग दिखा रहे हैं तो प्यार मोहब्बत के बदले आप लोग क्या करेंगे, क्लास में कल जुड़ जाइए। कितना बजे? ग्यारह बजे, ठीक है। और जब महामैराथन लाएंगे Current Affairs का, उसमें जुड़ना ना भूलें। और कल कितने बजे आना है सबको? ग्यारह बजे। आज के लिए इतना ही बच्चों, thank you. पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और माँ बाप का नाम रोशन कीजिए।